Know your customer. Money laundering act जो है, एंटी मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट, उसके तहत KYC करना इन्वेस्टर ने before investing in a stock market और म्यूचुअल फंड KYC करना बहुत मैंडेटरी है, राइट। सो KYC क्या होती है? It is a know your client. जब भी इन्वेस्टर म्यूचुअल फंड में पैसा डालता है उसके पहले उसे अपने KYC के डॉक्यूमेंट्स देके KYC करवानी होती है। KYC में डॉक्यूमेंट्स कौन से कौन से लगते हैं? तो एक आइडेंटिटी प्रूफ लगता है, पैन कार्ड, एक एड्रेस प्रूफ लगता है उनके खुद के नाम का, पापा के नाम का, इलेक्ट्रिसिटी बिल वगैरह नहीं चलता है, उनके खुद के नाम का जो भी एड्रेस प्रूफ है वो लगता है, और एक कलर फोटोग्राफ। KYC ये जो प्रोसेस होती है ये once in a life time करनी होती है, एक ही बार करनी होती है। और एक बार अगर किसी म्यूचुअल फंड के लिए आपने KYC कर दी तो आपको दूसरे म्यूचुअल फंड में KYC की अलग से डॉक्यूमेंट्स नहीं देने हैं। जो कुछ एजेंसीज है, के आर के आर ए कहते हैं उसे, KYC registration एजेंसीज, जैसे कि C V L K R A dot com नाम की एक वेबसाइट है, ऐसे अलग अलग तीन चार वेबसाइट्स है, उससे आप उसमें से किसी एक में से आप आपका रिकॉर्ड जो है के आर ए जो है उसमें से आपका KYC का एक्नॉलेजमेंट आप निकाल सकते हो। आपको NISM के एग्ज़ाम में सवाल आता है कि KYC के KYC का जो एक्नॉलेजमेंट होता है वो किससे किस बेस पे निकलता है, तो answer is PAN card, PAN card number. PAN card number, वो नंबर आपको डालना होता है और उससे आपका फिर KYC निकलता है। As of today mutual fund में अगर एक रुपया भी इन्वेस्ट करना है तो आपको KYC करना मैंडेटरी होता है।